वालकम बेक टूर्दू गेम प्लेस ट्रेन पहुंच चुकी है नहीं जगा तब बाहर निकल कर ही देखेंगे कि कौन सी जगा है और क्या हम फाइनली वहां पहुंच चुके हैं जहां पर केट वाकर जाना चाहती थी ट्रेन से नीचे उतरने की लेफ्ट साइड से यह उप्शन हा रही हम् ओसकर से बता करते हैं अब क्या मसला हुआ अब आसकर ने बोला है कि ट्रेन की वाइंडिंग फिर से खतम हो गई है और मैं तुमारे साथ नहीं आ सकता क्योंके यहां पर एर में बहुत ज्यादा नमी है हवा में और मैं क्योंके एक अटोमाटोन हूँ यानि के रोबोट हूँ तो मेरे लिए तुमारे साथ जाना थोड़ा मुश्किल होगा तो इससे अब मजीद बात करना नहीं चाहिए और हमें जो है बाइंडिंग मशीन ढूननी चाहिए काँ पर मुझूद है इस स्टेशन पर और है भी या नहीं सीडियों उपर जा रही है और ये कोई बहुत बड़ा सा एक अटोमाटोन है आई थिंक सो जो कि आपने बैक ब्राउंड में देखा भी कुछी देर पहले और अभी भी आप बैक ब्राउंड में एक और देख सकते हैं तो हम इन सीडियों की मदद से उसके उपर आ चुके हैं और यहां पर एक बिस्तरा लगा हुआ है और यह क्या पड़ा है यहां पर एक वाइस सेलेंडर है और यह जो बड़ा सा एक टामाटोन है इसकी टांग पर एक निशान जो है उसको हाई लाइट किया गया है तो में भी वहां पर वाइंडिंग मेशीन हो लेकिन यहां पर एक मजूद है चाबी जो हम अलरडी इस तरह की चाबी यूज़ कर चुके हैं फैक्टरी गेट पर और यहां पर एक कॉंसोल है सम काइंड अफ कॉंसोल और यह चाबी हमने जो हसल किया इसको यहां पर लगा कर चेक करते हैं जहां भी लग गई है सक्सेसफुली और अब बटन प्रेस करते हैं अटोमोटोन को मूव फारवर्ड किया है हमने ताके वो ट्रेन के इंजन तक लोकोमोटिव तक पहुंच सके एक द्वा फिर से करना पड़ेगा ऐसा क्योंकि अभी तक वो कम्प्लीटली ट्रेन के इंजन तक पहुंच नहीं पाया था और मेरे साला इससे ज्यादा आगे वो जाएक अभी नहीं रेड कलर का बटन है वो प्रेस किया है तो ट्रेन की वाइंडिंग जो है वो बड़ी असानी से कंप्लीट हो गई तो यही पर बस इतना काम था यहां पर और हम जहां से हम आये थे वहीं से नीचे उत्रेंगे सेडियों से लेकिन नीचे उत्रने की जगह नहीं है तो हमें आटमाटान को आई थिंक सब आपिस लेकर जाना पड़ेगा उसी जगह पर अब ट्राई करते हैं नीचे उत्रने की हम यहां पर एक सराख मजूदा काफी बड़ा लेकिन उसके अंदर जाने की आप्शन नहीं आरी कोई भी किसी किसम की और इसके लावा हम और कहीं पर जा भी नहीं सकते तो आइठिंक सो के हमें यहां पर वापिस रिटार्न आना पड़ेगा जल्द ही वापिस चले जाते हैं और अटमाटान को उसी जगह पर वापिस ले जाते हैं जहां से हम उसको मूव करके लाए थे फारवर्ड पॉन्सोल पर एक दोब फिर से इसे पीछे की तरह मूव करेंगे काट सीन प्ले होगा और आप इस बड़े से अटमाटान को पीछे जाता हुआ देख सकते हैं अब हम नीचे उतर सकते हैं असानी से प्रेन में से कुछ बंदा निकल कर भागा है और मुझे डा रहा है कि उसने कुछ चोरी कर लिया होगा यहां से बात करते हैं आउसकर से जाता है पहले लोको मॉटिव की तरफ जाने की आप्शन नहीं है हमारे पास तो ट्रेन में सलते हैं क्योंकि वो बंदा यहीं से निकल कर भागा था बाहिट आउसकर के हाट पाउं बंदे हुए हैं आउसकर के हाट पाउं बंदे हुए हैं आउत ही बंदे हैं बलके तो इसकी मुझे पर पट्टी ही है उसको खोलने की पौशिश करते हैं बंदे हैं I have been attacked what do you mean you've been attacked? my hands! I no longer have them. They have been stolen! oh my God, you haven't got your hands! but we can be sure of one thing Kate Walker that this heinous crime was committed by a barbarian a dysfunctional individual whose behavior lacks did you get a look at your attacker? tell me exactly how it happened I was standing here polishing up my metalwork I was just thinking that with all the dust in the air it would be a good idea Oscar I was very busy, and I suddenly felt two powerful arms grab me from behind and tie me up before I had the chance to defend myself. I wanted to call out, but my attacker gagged me before I could admit the slightest sound. Then he dismantled my hands with a terrifying pair of pliers. He was horrible. I can believe it, not poor Oscar, but did you see him? He was a real barbarian, I tell you. He had bloodshot eyes, steel teeth, and brown scaly skin. And he emitted foul odors. He was a monster. Oscar, please calm down. Everything. Okay, so Oscar has told me that the person who was in his hand was taken by him. Because Oscar is an atomaton and he told me that he attacked me from behind. And he tied me with a wazoo, and put my hands on my hands, and put my hands on my hands. And the train was taken by him, and put my hands on my hands on my hands. But here I was thinking that it was so easy, and why is it so easy, and why is it so easy? That night, visit. This guy has a new sod. That Oscar's hand, if we go back to my hands, when we go back, it will be a train. So here I had a way to walk. यह वाला इस तरफ जाते हैं जहां पर वो शक्स गया था और यह दर्वाजा है लेकिन एज यूजर दर्वाजा जो है वो लॉक है हम्म कोई दूसरा रास्ता तलाश करना होगा इस बिल्डिंग के अंदर जाने करी और वो दूसरा रास्ता आइटिंक सो आपको अंदाजा हो गया होगा के कौन सा है हमें टॉमाटोन के उपर फिर से जाना होगा और उसको वन स्टेप फारवर्ड लेकर जाना होगा ताके हम उस बाल कोनी पर जंप कर सकें जहां हम अल्रेडी होकर आए थे लेकिन उस वकट केट वाकर वहां नहीं जा सकती थी तो एक स्टेप इसे फारवर्ड मूव करें टॉमाटोन को ताके ये इस लोकेशन पर आकर रुप जाए और अब हमें जो है यहां से बाहर निकलना होगा जंप करना होगा इस साइड पर और अब हम अभी इंदर नहीं जा सकते हैं हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं आ रही ना ऑप्शन क्या चीज़ मिसिंग है हमारे पास केट वाकर अंदर क्यों नहीं जा रही लगता है फिर कुछ मिस हो गया हम से लाक्स तू बैड जंप करें अटोमटोन के एक कॉंसल पैनल में जाएं और इसको फ्रंट मूव करें यहां पर गेट वाकर उतरना नहीं जाती एक्चलिए मैं मूव करना था इसको बैकवर्ड्स और हमने मूव कर दिये इसको प्रंट साइड पर फिर एक दबाब बैक मूव करें पट सीन आप बाइदवे स्किप कर सकते हैं राइट स्लिक से किसी भी किसम का तो मैटल शीट्स को काटने के लिए आइ थिंग हम कोई चीज मिस कर रहे हैं वापिस चल कर देखते हैं कर दो का प्रफ़ाइब? कर दो कर दो की लिए चारीट प्राइब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जहां पर रोस्कर को बांदा गया था उसी रूम में जाते हैं और ये फ्लोर पर कथर पढ़ाया जो हम मिस्स कर गए थे और इतना लंबा चक्कर पढ़ा हमें अब जब हम यहां पर आई चुके हैं तो इस सेलेंडर को वोईस सेलेंडर को भी यहां पर रख देते हैं चार के चार वोईस सेलेंडर पूरे हो चुके हैं इस से पहले के ओसकर हमें बताए के वो ट्रेन नहीं चला सकता क्योंके कोई चीज मिसिंग है हम वोईस सिलेंडर कुद ही रख देते हैं वहाँ पर प्रेंट से नीचे उत्रेंगे और अभी एक कटर जो है इसको वहीं पर जा फर हम यूज करेंगे में डूर बंद है इस वैसे हमें इस साइड पर जाना पड़ा सीडियां दुबारा वापस चड़ेंगे टोमटोन जो जाइन्ट अटोमटोन है उसकी सीडियां और मूव फारवर्ड करेंगे एक दफ़ा कट सीन स्किप करेंगे जंप करेंगे दूसरी साइड पर और यहां पर अब राइट क्लिक करके इंवंटरी में जाकर मैटल शीयर्स यूज़ करेंगे कट सीन में आप देख सकते हैं के केट वाकर इस लोहे की शीट को काट रही है कटर की मदद से प्रब हम अंदर दाफिल हो सकते हैं इस विंडो के जरीए और यहां पर एक्स्प्लोर करेंगे कोई चीज उठाने वाली ना हो तो मूब फारवर्ड करेंगे लेफ्ट साइड पर हमें मिली है स्पार्क प्लग मिला है हमें यहां से यही था यहां पर उठाने को और अप सामने वाली साइड पर जाएंगे इदर यहां से आप फैक्टरी का व्यू देख सकते हैं आप यहां पर भी वीव है दूसरा फैक्टरी का फैक्टरी का यहां पर भी विव है दूसरा फैक्टरी का तो क्या हम यहाँ पर सिर्फ spark plug लेने आये थे तो फिर आप यहाँ से जाना ही बनता है जंप करें अटोमाटोन पर और पॉंसल पर इसको एद्वा बैकवर्ड्स मूव करें फिर से नीचे उत्रें वापिस हम् और हमें अब कोई दूसरा रास्ता तलाश करना होगा इस बिल्डिंग में जाने के लिए ट्रें को पास करते हैं और यहां पर मजूद है एक एलिवेटर इसका हैंडल प्रेस करते हैं और इसके अंदर दाफिल हो जाते हैं यह लेजेगी केट वापर को बेस्मेंट में और फून आ चुका है कर दो कर दो कर दो को ने यह लुद करते हैं कर दो में आ पर आपके आपके लुद कर दो कि इसके वाइसे के वापर ने बोला के मैं तुमसे बाद में बात करूँगी और यहां पर एक जनरेटर है और इस पे हम स्पार्ट प्लग लगाएंगे इंवेंट्री में से निकाल कर और अब इसे ओन करना हो गाने ताके बेस्मेंट में रोशनी हो जाए आगे जाना पड़ेगा और देखेंगे यहां पर और कोई चीज तर नहीं एक्स्प्लोर करने की चूहे थेर रहे हैं यहां पर एक टीवी लगा हुआ है यहां पर भी एक एलिवेटर मुझूद है लीवर पूल करेंगे लेकिन केट वाकर से इसके मुझे ऐसा करने की दुरूद नहीं है क्योंकि यह लीवर जो है एलिवेटर को काल करने के लिए और एलिवेटर आल्रेड़ी वहां पर मुझूद थी यहां पर भी एक टीवी है और एक बड़ा सा गेट है यह बड़ा दर्वाजा लॉक है बहुत बड़ी फैक्टरी लग रही है उपर सीड़ी भी जा रही है लेकिन उपर जाने का रस्ता बंद है क्योंके यह स्क्रूज हैं और हम मैं चाहिए एक तो स्क्रूज ड्राइवर येस तो आगे जाते हैं और देखते हैं और क्या उप्शन है यहां पर मौझूद ये सीड़ी यहां प्येट वाकर नहीं जा रही उपर की तरफ तो हमारे पास और यहां पर क्या उप्शन है एस सच कोई नजर तो नहीं आ रही वापिस आते हैं दूसरी तरफ घूम कर जाते हैं इस तरफ यह वाली सीड़ी यह उपर जा सकते हैं यहां पर एक प्यानव मजूद है और यह उसकर के हाथ जो हैं वो यहां पर लगाए गए हैं इसे टॉमटोन को तो हम स्क्रूडरावर उठाएंगे पहले एम्टी हैंडिड होना चाहिए आपको राइट क्लिक करके और इसी स्क्रूडरावर की मदद से हम इसके हाथों को खोलने की कोशिश करेंगे लेकिन आइस सच कोई ऑप्शन यहां पर नहीं आरी लेकिन इस स्क्रूडरावर से हमें हाथ नहीं खोलने आइटिंक हमें उस बोर्ड को खोलना है जो के उपर सीडियों की तरफ जाता है वापिस आएंगे दूसरी जगा पर घूम कर और यहां पर यूज करेंगे स्क्रूडरावर चारों के चारों पेज पर अब हम उपर जा सकते हैं मुझे ऐसा लगा के वो आसकर के हाथ हैं और यह स्क्रूडरावर की मदद से उनको खोल सकते हैं यहां पर यह दर्वागा एक और यह है वो शक्स जिसने हाथ चुराए थे उसकर के हु... हे यु.. हुरी तास्फ. पुर्क पहला हुट ए憑 अर्क्राव इन्हीं हमाने स्प्रीज ओेम कर्या दो वितो ताBen? मुआ तेसे सम् मिसअनederस 6 इक मैं अब हम्सटपने अब रहाए हैं Ἀक में में अचन्स बाः यहां And what are those on the ends of your arms? I can explain everything to you. You see, I'm no thief. You broke into my train, assaulted my driver, mutilated him, and stole his hands. Apart from that, you are not a thief. I have not stolen them, miss. Only borrowed them for a while. You've got to be joking. I'm not joking with you, miss. I would never take such liberties. They belong to Oscar, my automaton engineer. Why did you steal them? They are extraordinary. Real mechanical wonders. I would never have been capable of designing... The person's saying that I didn't steal them. I only took them for a while. For his hands. I have only borrowed them, little missy. Temporarily, you understand? Of course, I shall... You see, these hands are all I need to complete my plan. At last, I can finish off my automaton pianist and fulfill my dreams. Everything is now in place. You see, I have converted this old, useless, stupid factory into a magical theater. Please, excuse me, I have... So be it. Let's talk about this... Obviously, all this has been made to be a big misunderstanding. So you're going to give me Oscar's hands back. And we're going to get out of your city. Out of the question, I must, Hafizah. Now, we're going to talk about this mission. I'm sorry, I can't make heads or tails out of your story at all. Without my engineer's hands, I'm stuck here. Everything I have designed, all that I have invented, everything. But who is she? Who are you talking? Helena. The one and only Helena Romanski. Her voice is so pure, like an angel. One day she came here. When I was told that the... And is she... Sure. Yeah, that must have been a happy... I don't know. Maybe someone should look for... And you promise that once Helena has sung, you will give me back my automaton's hands? I promise, my dear. You have... Well, I guess I'm going to have to believe you. Where should I go hunting? I have no idea. But for a woman of the world like yourself... Now, this person told me that there is a singer, Helena, who will be here and will be here. So, my pianist, who I have put in the hand of Oscar, he will play the piano. He will play the piano, then I will probably give you that hand. That's very strange. Please excuse me. So be. It seems this monorail is controlled. Here we go. We are not going to the top of the camera. We are not going to the top of the camera. And we will go to the side of the camera. We can go to the side of the camera. प्राइब में कोई चीज पढ़ी है वो चेप करेंगे हेलेना रुमेंसकी के बारे में इन्फरमेशन है यहां पर कुछ और कुछ लेटर्स मुझूद हैं इसके लावा यहां पर और कोई चीज मुझूद नहीं है इसको अधिक तो तो मैं यहां तक लाना होगा हेलेना रुमेंसकी को लेकिन कैसे यह पर ट्रेन जो है वो चलनी नहीं है आसकर के हाथ नहीं है हमें अब कॉल करनी चाहिए केट वाकर की मदर को सेलफून सेलेक्ट करें इंवेंट्री में से फून बूल करनी चाहिए हुप निकालें मॉम को कॉल करें अजरी माउब आवाब अव्काट वच इंवेर् हुप नहीं पुरणी लग नवेश्ट रूर्जर्ष नवेस लगश्व अज्व अजर्व इंवेर्श ने स्ट अवे अवेर्श्डर्व नप्य का रुछ्वेर्श्ट अ then he must have known a famous singer called Helena Romansky. She's Russian too. Please, if you could... Listen, honey, if it stars you're after, Frank knows them all. I'll just wake him up and let him tell you himself. You mean he's... Oh, you do? Great! Does he know where she went? Does she still sing? One second, Munchkin. Thanks, Abundle Mom. And Frank too, you're both fantastic. Love you both. And thanks... तो अपनी मदद से information लिए उसने सिंगर के बारे में और हमें अब जाना है उस सिंगर को लेने के लिए उपर जाना पड़ेगा मैं I think so फिर से अरिस बात कर देखें लिए टूफ इससे किसी लोगट कर देखें लेकिर से किसी यह कर दो के वोई फ्रेंट के पने हैं । किरसे के बुएफरेंट का फून है यह लुए थे रख एल अफस ओपन इन यह थे लिए वन केर केर शोषी हैं लौए सो फिर शोड़ करसे प्रुब एंजर तरोग्ट अदेसे ब्रॉस्टियाख में अशरर म्विप नेग्टा करता है। केरा केर कि ने बताया है, भी तक ने मिशन ने नहीं हुआ है। अब एफ विदेग्टे से फिर से बात करते हैं बाताट सब्सक्राइ कि और रें Zim जैसी तरेशेष से लिवारीर्स लट है कि ये कई हम् धार में धार में आर। दाये हब गैजी से कम फ्रक्ताइ में तरेश क सब्सक्राइब जान को में अफिए लगप इस अरेलबद कर दिए दिए कर दो हो कि आएल पाद को में जात आएल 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 जला कर लोगण दिए नहीं प्धा है आएल भाद को अफिए कर दो दो नहीं यह पहला है आपर एक नहीं जोग पर पॉंचुकिए Kate Walker लेट्स मूव फ़रवर्वर्ड पर जोग इसे हों Not really. Well, what... Look, it's like this. If I'm going to get to the end of... Oh, no, just an impression. You sound more sure of yourself. And that's a problem? There you go. Just takes one word and you're up on your high horse. What is that? Well, it means that... I had a drink or two... And what's he been telling you? Nothing. He's... You mean you're dating my fiancé? No! No, not dating. What would I do without you? Oh, you're jealous. You seeing each other again soon? Tomorrow night. No, no. No worries. Look, I... Here we go, Kate Walker, who is his best friend, Olivia, who is his best friend, is dating him with Dan. He's going to go to the next night. But I don't know if Kate Walker really cares. Because he's a lot of problems in the present situation. And I'm not doing the same thing. And I'm having a great job. I'm using the same thing. I'm using the same thing. करना होगा सिंगिंग के लिए राजी करना होगा ताके आसकर को उसके हैंड वापिस मिल सकें और ट्रेंड चल सकें यहां पर भी कोई चीज मिसिंग है एक परिंदा बैठा हुआ है वापिस नीचे जाना पड़ेगा दो स्रीजाइग पाल कर दो कर दो चलिए इस बंदे से बात करते हैं और इसे पूछते हैं कि क्या इसे हलेना के बारे में पता है